नमस्कार दोस्तों, एमएस धोनी पर आई है बड़ी खबर। लॉकडाउन खत्म होने के बाद ये टूर्नामेंट खेलेंगे धोनी। दोस्तों उसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा, लेकिन आप एमएस धोनी को पसंद करते हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब दोस्तों बात करते हैं कि भारतीय टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के प्रशंसकों के लिए अच्छी खबर है। दिग्गज विकेटकीपर बल्लेबाज ने भले ही जुलाई के बाद से अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट नहीं खेला है, लेकिन माही मैदान पर उतरने के लिए बेताब दिख रहे हैं। हालांकि इंडियन प्रीमियर लीग का तेरहवां सीजन कोरोना वायरस के चलते अनिश्चित काल के लिए टाल दिया गया है, मगर अब महेंद्र सिंह धोनी के Syed Mushtaq Ali trophy T twenty tournament खेलने की खबरें जोर पकड़ रही है। धोनी ने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में खेलने की अपनी इच्छा के बारे में Jharkhand क्रिकेट एसोसिएशन से बात की है। इसके अनुसार धोनी लॉकडाउन खत्म होने के बाद इस पर फैसला ले सकते हैं। Jharkhand क्रिकेट संघ के अधिकारी ने स्पोर्ट्स क्रीड़ा को बताया कि धोनी फिलहाल Jharkhand स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन के इंटरनेशनल कॉम्प्लेक्स में ट्रेनिंग कर रहे हैं और वह लगातार राज्य संघ के संपर्क में है। और 38 साल के महेंद्र सिंह धोनी साल 2007 में सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में हिस्सा लिया था, तब उन्होंने Jharkhand के लिए चार मैच खेले थे। इन मुकाबलों में धोनी ने इकसठ पॉइंट पचास के औसत से 123 रन बनाए थे। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में धोनी खेलेंगे। दरअसल महेंद्र सिंह धोनी को आईपीएल में Chennai Super Kings के लिए मैदान पर उतरना था, लेकिन कोरोना वायरस के चलते लीग पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं। सूत्रों के अनुसार धोनी ने इस साल दिसंबर जनवरी में प्रस्तावित सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में खेलने की इच्छा जताई है। राज्य क्रिकेट संघ ने उनके सामने इसका प्रस्ताव रखा था, जिसके बाद उन्होंने अपनी इच्छा जताई थी। हालांकि इस बारे में वो आखिरी फैसला लॉकडाउन खत्म होने के बाद लेंगे। धोनी आईपीएल के लिए फिट रहना चाहते हैं और सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का इस्तेमाल प्रैक्टिस के तौर पर करेंगे। अभी तय नहीं है कि आईपीएल इस साल होगा या नहीं, अगले साल होगा, लेकिन धोनी का अगले साल भी आईपीएल खेलना करीब करीब तय है। Chennai Super Kings के टीम मालिक एन श्रीनिवासन खुद भी इन बात की पुष्टि कर चुके हैं। तो दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर देना, क्योंकि मैं ऐसी क्रिकेट जगत की खबरें लेकर आता रहूँगा।